Z six cross Z fifteen, इसमें हमें ऑर्डर थ्री के एलिमेंट पता करना है। तो किसी भी डायरेक्ट प्रोडक्ट में किसी एलिमेंट का ऑर्डर कैसे पता करते हैं, मान लेते हैं एक ऑर्डर पेयर में इसके एलिमेंट्स होंगे और इस ऑर्डर पेयर एलिमेंट का हमें ऑर्डर पता करना है और यहाँ पर हमें वो एलिमेंट चाहिए जिनका ऑर्डर थ्री है, यानी कि इस एलिमेंट का ऑर्डर कितना होना चाहिए, थ्री होना चाहिए और ये एलिमेंट इस डायरेक्ट प्रोडक्ट में होना भी चाहिए। तो अगर कोई डायरेक्ट प्रोडक्ट में कोई एलिमेंट है तो उसका ऑर्डर हम कैसे निकालते हैं, GCD of order of A comma GC sorry with order of B, और ये वैल्यू हमें थ्री के इक्वल चाहिए। तो किस केस में थ्री की थ्री के इक्वल आ सकते हैं, जब ऑर्डर ऑफ ए आपका वन हो और ऑर्डर ऑफ बी आपका थ्री हो, या ऑर्डर ऑफ ए आपका थ्री और ऑर्डर ऑफ बी आपका वन हो, या ऑर्डर ऑफ ए भी थ्री और ऑर्डर ऑफ बी भी थ्री। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑर्डर ए, जो ए का ऑर्डर है उसकी क्या पॉसिबिलिटी है वन और थ्री, और ऑर्डर ऑफ बी इसकी क्या पॉसिबिलिटी पॉसिबिलिटी है वन और थ्री। तो देख लेते हैं जो ए है वो बिलोंग करता है जेड सिक्स से और बी जो है वो बिलोंग करता है जेड फिफ्टीन से। क्या ऑर्डर ए वन और थ्री पॉसिबल है जेड सिक्स में? यस, क्योंकि जो थ्री है वो डिवाइड करता है सिक्स को, तो थ्री ऑर्डर के एलिमेंट्स इसमें एग्जिस्ट करेंगे और कितने होंगे, फाइव थ्री के इक्वल होंगे। और ऐसे ही order B sorry three elements के जेड फिफ्टीन में भी एग्जिस्ट करेंगे और वो कितने होंगे, फाइव थ्री की वैल्यू के। क्योंकि हमें यहाँ पर जीसीडी थ्री चाहिए था, तो जीसीडी थ्री कब आ सकते हैं, जब जीसीडी आपका वैल्यू वन और थ्री हो, यानी कि ये एलिमेंट आपका जेड सिक्स से आए और ऐसे कितने एलिमेंट्स होंगे जिसके जेड जेड सिक्स में जिसका वैल्यू या ऑर्डर वन हो तो वो वन होगा। और यहाँ पर जेड फिफ्टीन में कितने एलिमेंट्स होंगे जिनका ऑर्डर थ्री होगा, वो फाइव टू होंगे। तो कितना यहाँ से वैल्यू मिलेगा हमें टू, यानी कि five one into five two, क्योंकि इंडिपेंडेंट है। तो यहाँ से हमें इस केस में हमें टू एलिमेंट्स मिलेंगे, इस केस में भी हमें टू एलिमेंट्स मिलेंगे और इस केस में हमें फोर एलिमेंट्स मिल जाएंगे, क्योंकि टू यहाँ पर थ्री के लिए और टू यहाँ पर थ्री के लिए, तो फोर टोटल हमें एट एलिमेंट्स मिलेंगे जिनका ऑर्डर थ्री होगा direct product Z cross sorry Z six cross Z fifteen में।